इन दिनों अम्बिट करवादी फिल्म मेकर्स ने फिल्म इंडस्ट्री में तहल का मचा रखा है ऐसी ही एक धमाकेदार फिल्म है जैन्ती मराठी भाषा में रिलीज होकर महरास्ट्रों में धुम मचा चुकि फिल्म जैन्ती अब हिंदी में OTT पर रिलीज हो चकी है यह फिल् इस कैमरा कास्ट के इस एपिसोड में आज हम इसी फिल्म का रिव्यू करेंगे जैन्ती का मूवी रिव्यू करेंगे तो आई ये शुरू करते हैं जैन्ती फिल्म मराथी भाशा में बनी थी और नवंबर 2021 में महरास्टर के सिनेमा घरों में रिलीस हुई थी कोरोना काल के बाद सिनेमा घरों में रिलीस हुने वाली ये पहली मराथी फिल्म थी लेकिन बावजूत कोरोना के फिल्म दर्शकों को जुटाने में कामियाब रही करीब 50 दिन तक वहाँ छाई रही धूम मचाती रही मराथी फिल्म इंडिस्ट्री के साथ दुनिया भर में इस फिल्म को खूब सरहा गया और अब ये फिल्म हिंदी में अपना जादू बिखेरने के लिए तयार है हिंदी में आप Amazon Prime पर जैन्ती को देख सकते हैं OTT पर भी जैन्ती की खूब तारिफ हो रही है जैन्ती मुखेरुप से महराष्टर के विधर बिलाके में शिवाजी महराज और बाबा साथ दुक्टर अम्बेदकर की जैन्ती को मनाने को लेकर होने वाले जुनून और कुछ हट तक दिखावटी पन को दिखाती है फिल्म इस बात के और इशारा करती है कि अपने महानाईकों की जैन्ती को मनाने से कुछ नहीं होने वाला बलकि उनके विचारों को भी जीवन में अपनाना होगा जैन्ती में इस बात को भी दिखाया गया है कि कैसे मनुवादियों ने महानायकों को भी उनकी जाती तकी समिट दिया है फिल्म में शिवाजी माराज को मानने वाले मराठा ओबीसी और बाबा साहब को मानने वाले दलित किरदारों के जर्ये आपसी खीष्टान को भी बख्खु भी दिखाया गया है ये फिल्म जैनती मनाने से ज्यादा महापुरुष्टों महामयलाओं को पढ़ने और उन्हें अपने जीवन में उतारने पर जोर देती है और जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है ये संदेश और मजबूत होता जाता है फिल्म में दलित आदिवासी, ओवीसी और मुसलमान किर्दारों के जरिये समसाम pipelines जरूरी मुदों को बहुत शांदार तरीकी से पेश किया गया है फिल्म की कानी का मुख्य किरदार संतोश और संतिया है जो मराथा जाती से है और खुद को शिवाजी माराज का सैनिक बताता है संतिया एक नमबर का लोफर है और इलाके के विधायक के लिए छोटी मोटी लड़ाई करता है पान की दुकान पर बैठ कर गप मारता है लड़कियों को परिशान करता है संतिया का किरदार रितुराज वानखेडे ने निभाया है संतिया के दिमाग में ये जूट बर दिया गया है कि शिवाजी माराज मुसल्मानों के दुष्मन थे और हिंदू रास्तापित करना चाहते थे ये जो आजकल आप देखते हैं जिस तरह से जो दिमाग में फितूर भरा जाता है वैसी ही आपको जलक इसमें देखने को मिलेगी और जब रफीक नाम का एक मुसल्मान शिवाजी जैन्ती के लिए चंदाई खता करता है तो संतिया उससे लड़ने लगता है वो कहता है कि माराज तुम्हारे कोई नहीं लगते यानि जिस तरह से कई दलितों पिच्ड़ो राधिवास्तियों का ब्रेनवाश करके उन्हें हिंदू बनाकर उनका इस्तमाल मुस्तमालों के खिलाफ होता है वैसा ही कुछ संतिया के साथ भी हुआ है उसका ब्रेनवाश हो चुका है संतिया शिवाजी माराज का नाम तो जबता है लेकिन उनके बारे में कुछ ज्यादा नहीं जानता वो दस्वी फेल है और किताबे भी ज्यादा नहीं पढ़ता बाद में वो जेल चला जाता है और जेल में किताबे पढ़ने का मन उसे होता है जब वो किताबे पढ़ने लगता है तो बहुजन नैको की किताबे उसको अच्छी लगने लगती है और यही वो पल होता है जब उसकी जिन्दगी हमेशा के लिए बदल जाती है फिल्म का लीड रोल OBC है और शुरुआत में बाबा साहब को पसंद नहीं करता संत्या के घर में तो जैभीम बोलना भी पाप मना जाता है उसकी मां जैभीम वालों को बिल्कुल पसंद नहीं करती यहां तक कि जब संत्या बाबा साहब की किताब शूद्र कौन थे उसे घर पर लाता है तो उसकी मां उसे घर से निकाल देती है जैन्ती में दिखाया गया है कि कैसे बोजन नायकों को उनकी जाती तकी समेटने का मनुवादी शडियंतर किया गया और लोग अपनी अपनी जाती के हीरो ढूनने लगे और बाक्यों से नफरत करने लगे फिल्म देखकर आपको एक OBC के अंबेर करवादी बने की पूरी यातरा समझाएगी मुखे नायक तो OBC है उसे सुधाने वाला मास्टर भी OBC है जिसे माली सर कहते हैं वो भी माली जाती से आता है और सब लोग उसको काफी पसंद करते होते हैं माली सर बुलाते हैं फिल्म में किरदारों को सिर्फ दलित किरदारों तक नहीं समीटा गया ये एक अच्छी बात हुई बलकि दलित, बुधिश, रादीवासी और OBC किरदारों के जरिये पैटकता को बहुत ही अच्छे तरीके से आगे बढ़ाया गया है ये अच्छा प्रियोग है और निर्देशक सैलेश नरवड़े इसमें कामियाब हुए हैं OBC के लिए बाबा साहब ने समविधान में आर्टिकल 340 जैसे जो प्रवधान किये हैं OBC को उनके अधिकार दिलाए हैं इसके बारे में भी फिल्म बीच बीच में बेहत सटीक टिपनी करती है जैन्टी के निर्देशक सैलेश नरवड़े ने इस बात का ख्याल रखा है कि बाबा साहब की तस्वीर सिर्फ दिवार पर नाचंगी हो बलकि कहानी में बाबा साहब राश्रपिता जोतिवा फूले और शिवाजी महाराज के विचारभी कहानी के साथ-साथ ही आगे बढ़े क्यों तो किसी फिल्म में बाबा साहब की तस्वीर को बेक्ग्राउन में आने जो दिवार को पीछे तस्वीर लगी रहती है सिर्फ उसमें आने में करीब चार दशक लगए किसी फिल्म में जो फिल्म इंडिस्ट्री का जो इक्यास है उसकी साथ-साथ देखेंगे तो चारदाशक बाद किसी फिल्म में बाबा साहब की तस्वीर दिखाई दी थी लेकिन जब एक अंबेर करवादी फिल्म बनाता है तो बाबा साहब को सिर्फ तस्वीरों तक नहीं बादे रखना चाहता बलकि उनके विचारों को ज्यादा हमियद देता है फिल्म में गोविन पांसारे की शिवाजी कौन थे बाबा साहब की शूद्र कौन थे और राश्पिदा जोतिवा फूले की गुलाम गिरी और शाहुजी महराज की जीवनी जैसे किताबों के जर्ये नायक के जीवन में आने वाले सकारात्मक बदलाव को शांदार धंसे लड़की है उसका किरदार सिर्फ हीरों के साथ रोमेंस करने तक सीमित नहीं है बलकि वो कहीं उससे ज्यादा है ज्यादतर हिंदी फिल्मों के साथ आपने देखा होगा कि हीरोईन को सिर्फ इसलिए रखते हैं कि हीरों के साथ नाचने गाना का काम हो सके उनको सिर्फ प्लवी पूछती है कि तुम्हारी पहचान क्या है क्या काम करते हो जब संतिया खुद को शिवाजी महाराज का सैनिक बताता है तो प्लवी शिवाजी महाराज से जुड़े किसे बताकर संतिया को सब के सामने शर्मसार कर देती है क्योंकि संतिया शिवाजी महाराज की सिर्फ दिल्चस बात है और वो ये है कि फिल्म निर्माता ने इसे किसी सवर्ण लड़के और दलित लड़की या फिर दलित लड़के और सवर्ण लड़की के बीच का प्यार नहीं दिखाया है कि जिस तरह आप देखें कि सहरात या फेंडरी या जो दूसरी फिल्मों में आप सी लड़के को और बुद्धिस अम्बेट करवादी लड़की की प्यार की कानी को दिखाया गया है बलकि मुझे लगता है कि पहली बार परदे में एक ओबिसी लड़का और दलित बुद्धिस लड़की जो है वो रोमेंस करते हुए दिखेंगे आपको परदे पर ये इस फि करती है कि दलित और पिछडों को भी आपस में रोटी बेती का संब्ध रखना चाहिए एक दूसरे के साथ में आपको इस रहे की संब्ध रखने चाहिए पलवी मिशन पेबेक टू सोसाइटी में यकिन रखती है और अन्याएं के खिलाफ लड़ाई लड़ती है उनका देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वो हीरो के मुकाबले में वो भी अपने किर्दार को बहुत दंदार तरीके से आगे बढ़ाती हैं फिल्म में बहुजर महापूरश और महामयलाओं की जैन्ती के नाम पर होने वाले दिखावे और फिजूल खर्ची पर भी सवाल्या निशान लगाया गया है फिल्म में इस बात पर जोर दिया गया है कि बहुचनों के लिए जरूरी है कि वो अपने नाएकों के बारे में पढ़ें और उनके विचारों पर चले ना की सिर्फ जैन्ती के सलिब्रेशन में डीजे बजा करना चे शराप पी कर हुर्दंग करें ये सिर्फ शोबाजी करें वो कहते हैं कि इससे आपको आगे बढ़ना होगा और जैन्ती में बार-बार इस बात पर जोर दिया गया है कि आपके जो मापुरूश है मामयलाएं ह चलिए और ये दिखावे से बच ये सिफ जैनती मनाने से काम नहीं चलेगा बलकि आपको शिक्षा हासिल करनी होगी अपने बचों को काबिल बनाना पड़ेगा आपको अपने जो पीडियां हैं उनके भविशों को सवारना पड़ेगा अपने महापुरुशों के विचारों पर चलकर इस फिल्म में जैंती के में करेकरम हो रहा होता है जैनती का उसमें माली सर है वो इसमें डायलोग बोलते हैं वो कहते हैं कि इस देश को बाबा साहव नाम का एक बड़ा हीरा मिला है उसका ऐसे अफमान मत करो मन करे तो जैभी म बोल दिया और बन गए अमभीट कर फिर दिखावे के लिए कि देमा मना ल stylा में य Tuska नहीं ज़ाते हैं और अपने संदेजल के दुश्मन बन जाते हैं। अपने समाज के दुश्मन बन जाते हैं इस मोवी में खो ली गई है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री भले ही बाबा साब और बाकी बहुजन नायकों को नहीं दिखाती लेकिन पार अंजीत से लेकर नागराज मंजुले और नीरेज घेवन से लेकर सेलेश नरवडे तक अब अम्बेड करवादी फिल्मेकर जो हैं वो बहुजन प्रतीकों के सरी कानी को ना सिर्फ आगे बढ़ाते हैं बलकि बड़ा संदेश देने में भी काम्याब होते हैं फिल्म में बाबा साहब शिवाजी महराज संत्र रवीदास की तस्वीरों का बहुत अच्छा इस्तमाल किया गया है एक दलित बिजनसमेन के दफ्तर में आपको रवीदास और बाबा साब दिखाई देंगे वहीं जब संद्या गुंडागर्दी छोड़कर अपना रेस्टोरेंट खोलता है तो शिवाजी महराज कभी राश्पिता जोतिब्या फूले पेरियार और सावित्री माई जैसे जो नाएक नाइकाएं हैं उसके दफ्तर में दिखाई देते ह हैं फिल्म में पड़ो संगर्ठितो संगर्शकरो की थीम है और सिक्षा पर खास जोर दिया गया है बाबा सब कहते थे कि शिक्षा शेरनी का वो दूद है जो पीएगा वो धारेगा और जैन्ती का शेर यानि नाएक जब शिक्षा का दूद पीता है तो वो फिर ऐसा धारत है कि अच्छे चो की हवा ताइट हो जाती है जैन्ती में ये भी दिखाया गया है कि कैसे बोजन मनुवादियों के प्यादे बन जाते हैं और आपस में लड़ते रहते हैं फिल्म में विलन की भूमी का मिया महरुपादिया हैं जिनको मीर के नाम से टीव इंडिस्ट्री मे यस धिलिए को जब संतिया और वह सके घर पर बदला लेने के लिए जाता है तो जो विधायक है करदम उसके जो लोग हैं वो संत्या को रोकने के लिए आ जाते हैं विदायक भी बहुजन है उसके गुंडे भी बहुजन है और संत्या जो अदिवासी जो मेड है रेखा उसका बजला लेने के लिए गया है वो भी बहुजन है और ये सब मिलकर एक सवन आरोपी को बचाते और हस्ता है ये सीन बहुत जबरदस्त है ये सीन दिखाता है कि कैसे मनुवादी हमारे अपने लोगों को ही हमारे खिलाफ इस्तमाल करते हैं और खुद मोज काटते रहते हैं अपने अपराद से भी बच जाते हैं जैनती का ये सीन बहुजनों को एक चेतावनी जैसा है कि कि साजिस को समझो और आपस में लड़ना बंद कर दो जेंती सेलेश निर्वडे की पहली डिरेक्टरी डेब्यू फिल्म है और अपनी पहली ही फिल्म में वो शांदार निदेशन करते वे नजर आते हैं उनका फिल्मांकन काफी अच्छा है उन्होंने छोटी छोटी बारीकियों को कैमरे के लेंज से दिखाया है और काफी अच्छे देंगते और उनने दिखाया है फिल्म के सीन भी काफी मारमिक हैं और बेहत सतीग नजर आते हैं सैलेश ने ही फिल्म की काहानी लिखी है, स्क्रीन प्ले भी उन्होंने ही लिखा है, फिल्म के डायलोग काफी असरदार हैं और तुरंट समझ में आने वाले हैं, आसान भाशा में सैलेश ने बड़ी बाते के डाली, बहुजर नायको के कतनों का डायलोग की रूप में हिसर ब काम किया है, और यह दिखा दिया है कि सैलेश में बहुत सारी संभावना हैं, और हम एक शांदार अमेड करवादी फिल्म जो है, फिल्मेकर मिल गया है, फिल्म के सभी किरदारों ने बड़ी अक्टिंग की है, लीज रोल में रितुराज वान खेडे ने प्रभावी काम किय गली के गुंडे से लेकर एक सफल कारोबारी तक उनकी प्रस्नालिटी रोल में पूरी तरह से फिट बैठती है, जैनती में अपने रोल के लिए रितुराज मराथी फिल्म फेयर पुरुसकार भी जी चुके हैं, नाइका के रोल में जो है तितिक्षा तावडे ने भी काफ प्रियो टाइपिंग जो इमेज है कि खलना एक विलेन ऐसे होते हैं, वैसे नजर नहीं आते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि सैलेश शायद उनकी किरदार के इसर ये ये दिखाना चाहते थे कि कैसे कथित सब्य समाज के लोग भी कितने जाती वादी और घटिया होते हैं, जो अपने आपको एक प्रक्दिश शील के तोर पर भी दिखाते हैं, लेकिन अंदर उनके दिमाग में कितना जहर भरा होता है, और मुझे लगता है ये सैलेश ये मैसेज देने में काफी काम्याब हुए हैं, माली सर की भुमिका में मिलिन शिंदे गंभीर व्यक्तितों के साथ पूरा नयाय करते हैं, जो अपने आसपास हो रहे नयाय के कारण परेशान है, लेकिन उसके मन में कुछ बदलाव करने का भी संकल्प है, मिलिन शिंदे शानदर एक्टिंग करते हैं, फिल्म का म्यूजिक और भी बढ़िया है, गये ज़रूरी साउंद इफेक्स का इस्तमाल नहीं किया गया है, गानों का हिंदी वर्जन हलाकि मुझे लगा कि ओरिजनल मराथी के मुकाबले बहुत तो अच्छा नहीं है, क्योंकि जब आप ओरिजनल मराथी सुनते हैं, गाने सुनते हैं, तो मिलाकर मुझे लगता है, फिल्म के म्यूजिक और गाने काफी अच्छे हैं, और फिल्म खतम होते होते हैं, आप भीम सहनी का जैसी जद्धुन है, वो गुन गुनाने लगोगे, ये तो है, आप देखे कि फिल्म, तो फिल्म खतम होते होते हैं, आप उसके म्यूजिक को भी अन्प्रेडिक्टेबल नहीं है यानि उसका पूर्व अनुमान पहले से आप लगा सकते हैं फिल्म की कानी को देखते हुए कि शायद अब आगे ऐसा होगा और कुछ-कुछ फिर कानी उस तरह से आगे पड़ती है इसमें भी कुछ थोड़ी और संभावना थी इसमें कुछ और बहतर हो सकता था लेकिन जब समय्स्यां इतनी हो और बताने को इतना कुछ तो इतने कम समय में इतनी स्टोडीलाइन में कैसे समेटा जाए यह एक समस्या होती है अब आप मेरे रिव्यू को ही ले लीजिए मेरा मन करणा है कि मैं जयनती पर बस बोलता ही चला जाँँ आ के दारों के डायलोग और काने के बारे में बता हूँ क्योंकि फिल्म है इतनी अच्छी काफी अच्छी फिल्म है और मुझे बहुत पसंद आई लेकिन मैं फिल्म की सारी जहनकारी आपको देखकर आपका मज़ा खराब नहीं करना चाहता आप खुद अमेजन प्राइम पर ज खुद का रेविव भी दे सकते हैं और जैनती को सपोर्ट भी करें ये भी मेरी अपील है क्योंकि एक अमबेट करवादी फिल्मेकर की मुवी को कामियाब बनाने की हम सब की जिमेदारी है ताकि जब वो अगली बार अपना कैमरा उठाए फिल्म की स्क्रिप्ट उठाए फ बहुत अच्छा काम किया और अब हमारी जिमेदारी है हिंदी भाष्यों की कि इसे पोटीटी पर भी हम इसको कामियाब बनाएं ये सब ये अमबेट करवाद्यों की जिमेदारी है वैसे आपकी जिमेदारी और भी है और वो ये है कि इस वीडियो को बागी लोगों के साथ शेयर करना है और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है आप अपनी जिमिदारी निभाना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो لाइच गैमरा कास्ट के इस एपिसोर में इतना ही साथ यो जैनती मूवी कर रिवीव आपको कैसा लगा वो जरूर लिखें अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों तब तक आप देखते रहें दे न्यूस बीग